आज स्टूरेंट साथ से हम अपनी रुवियन को स्टार्ट करेंगे ठीक है और रुवियन के साथ हम डिक्टेशन वर्ट भी करेंगे ठीक है आज हम करेंगे वन टू और थ्री पेजेस आइटम बन आ, आ मतलब होता है, एक, आ डेस्क, एक डेस्क, आ पेन, आ पेंसल, आ रूलर, आ बुक, आ बेल, नेक्स पेज पेज पे चलते हैं, जिस पेज पेज नमबर टू, आइटम वन, आ, आ कैट, एक कैट, आ टॉग, आ हैन, आ टक, आ फैन, आ रूबर, पेज नमबर टू, आइटम वन, यूजफ एन, एन का मतलब भी एक होता है, ठीक है, लेकिन एन उन वर्ट के साथ यूज़ होता है, जो ए, ई, आई, ओ, यू से स्टार्ट होते हैं, उनको हम वाउल्स होते हैं, जैसे के एन एपल, एक एपल, अब ये जो एपल है, वो ए से स्टार्ट हो रहा है, तो ए क्या है, वाउल्स है, ठीक है, एन ओरेंज, एन एग, एन तंब्रेला, पेज के डाउन पे हैं, रीड अलाउं, पड़ो, और मुझा भोलो, यूजफ ए, इसमें जो ए है, वो किसी ना किसी वर्ट में होगा, और यहां तो फिर जो ए है, उसे वर्ट स्टार्ट भी होगा, जैसे ए डबल जी एग, इसमें देखें, ए का यूजफ हुआ है, यह देखें, ए, बी ए डबलल, ए बेल, एच ए एन, हैन, पी एन, पेन, पी एन, सी आई एल, पेंसल, डी ए एस के डेस्क, अब जो ए है, वो इन सब में है, ठीक है, अब अपने डिक्टेशन वर्ड हम करते हैं, इस रूरंट से हमारा फर्स वर्ड है, डेस्क, डी ए एस के डेस्क, सेकिंड है पेंसल, पी ए एन, सी आई एल, पेंसल, फोर्थ है हमारे पास रबर, और फिफ्थ है हमारे पास अंब्रेला, यू, अंब्रेला, अंब्रेला, तो सुरेंट्स आपने इन वर्ड को अच्छे से लान करना है, अपनी मदर को बोलें कि आपको ये अडिक्टेशन वर्ड करवाएं, वो बोलेंगी तो आपने जबानी जो है अपनी नोट बुक पर राइट करना है, ओके अलाव फे